नमस्कार मैं हूँ आपके साथ आज श्री शर्मा आज तक 24 नियूज में आपका स्वागत है आए रुख करते हैं आज की ताज़क खबरों की और श्रम पांच बचे बस ट्रेंड सितकन्या स्कूल की से भवे शुबायात्रा बैंड बाजों के साथ निकाली गई चुनगर के प्रमुक मार्ग सराफा बजार जटा शंकरी चौक से होते हुए भावसार तरमशाला पॉजी से से बड़ी संक्या में नगर के और खरगोन से पद नहीर यादव समाज शेत्री राजपूत समाज पाटीदार समाज में भाषपा मंडल के कारेकरताओं ने पुश्पवर्षा वा जलपान करवा कर स्वागत किया शोबयात्रा में महिलाओं पित्र और पुरुशों ने सफेद वेश्पूशा में होकर गले में भगवा पूर्थी को एक सूसजित पालकी में सापत कर जयगोश कर रहे थे वहीं मात्र शक्ति द्वारा करश्वा गर्वन रित्र किया गया बापसार धर्मशाला पहुंचने के बाद माता हिंगलाज की सामुहिक रूप से पूजन अर्चुना कर महारती करी गई ततपश्वात मु को ठीक करना है तो हमें परिवार को ठीक करना वशक है तब ही हम अपने देश को धर्म गुरू बना सकते हैं और समाजिक समर्शता कर भाभ पैदा कर सकते हैं विशेश अतिति के में नगर परीशद अध्यक्षिय मांगिलाल मुकाती निकाह कि समाज में एक जूटता लाने क लिए हमें ऐसे आजन को निरंतन करना होगा आज भावसार समाज द्वारा किया गया या कार अती प्रेड़ना दायक है वही स्वागत भाशन देतु हुए समाज अत्यक शुराजेंद भावसार ने समाज की रीती निती वागामी कारी उजना के बारे में पिस्तार से बताए स्वी में प्रतम इस्तान प्राप्त करने वाली पावनी सुनिल भावसार अक्षिता अरविंदर भावसार वा सार्थक नितेश भावसार को शील्ड वा प्रशिशित पत्र देकर समानित क्या साथी नर्मदा प्रक्रिमा वासियों को सेवा करने है तूयोगेश भावसार समानित किया गया, यो मुखकेमंतिटेसे समबात करने भर रोजगार, स्वरोजगार चलाने वाली अकांशा सुनिल पारिक को भी समानित किया गया भावसार समाज अंजड द्वारा खर्गून के समाज सेवी कृष्णलाल बंकट जी भावसार को सापरिवास मतीचन भेट कर समानित किया इस मौके पर समाज अद्दक्षिराद किया। अंत में सभी ने सामुहिक रूप से बोजन प्रसादी ग्रहन की गई, बोजन प्रसादी खर्गून के क्रिश्णल भावसार बरिवार के सौजन से की गई। जुलाद चीफ ब्यूरो शकील मंसूरी की रेपूर्ट। आज च्छत्री भावसार समाज के लिए बहुत हर्ष्य का विशायो और गरवकत दीन है। कि आज हमारी भावसार समाज की कूल देवी इंगलाज माता का आज प्रकोटोट्सव जन्मट्सव है और हर प्रतिवर्ष अंजण भावसार समाज बड़ी धूम धाम से माता जी की शोबा यात्रा निकाल कर और धूम धाम से शोबा यात्रा धर्मिशाला तक लाता है और ग जो भी विशेश कारियों में अपना योगदान देते हैं समाज के अंदर उन्हें हम यहाँ पर संबानित करते हैं। आज भावसार समाज अंजड की ओर से मैं सारे नगरवासियों को और भावसार बंदूओं को हार्दिक सुपकामना हैं, हार्दिक बदाई देता हूं और माता हिंगलाज की कृपा सब पर बनी रहें। इसे मैं मां हिंगलाज से निवेदन करता हूं। फुलाल के लिए इतना ही चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।